आप देख रहे हैं केके शिक्षा गुरू संस्किर्थ यूट्यूब चैनल इस चैनल पर NCRT, CBC और RBC की संस्किर्थ पाठ्य पुस्तक जो की कक्षा चटी से दस्वी तक पड़ाया हुई उनके प्रश्णोतर साहित पूरा का पूरा व्याक्टन साहित पड़ाया हुआ है और इसके लब जो है हमारी चैनल की प्ले लिस्ट में जाकर के अपने अपने जो है कक्षा का सारा कर सारा अध्यान आप लोग कर सकते हो एक ही जगह पूरा अध्यान कर सकते हूँ तो आज इस वीडियो में आपको कक्षा दस्विंग के संस्किरित पाठ्य पुस्तक, शेमुशी, दुट्य भाग, दसन वरगाय के लिए इसके दूसरे पाठ्ट के प्रश्ण उतर किये जा रहे हैं इससे पहले पहले पार्ट के प्रश्ण उतर तता पहले पार्ट के संस्किर्थ वैक्या भी आप अच्छे तरीके से जो है हिंदी वैक्या देख सकते हो वोड एकोर्डिंग जो भी पार्ट बढ़ाया जाता उसे सबसे ये दूसरे पार्ट का पार्ट टू वीडियो है इसके अंदर जो है आपके प्रश्णों उत्र पढ़ाए जाएंगे समझाए जाएंगे साथ प्रश्ण है साथ प्रश्णों के उत्र सही सही तरीके से किस तरीके से करने होते हैं वो तरीका भी सीख लिए और सही उत्र लिख करके आप इसक्रीन शोट के वाज़म से अपने प बुद्धी मती ने कहां पर जो है बाग को देखा तो इसका सही उतर होगा मारगे गहन कान ने इसका उतर होगा यानि मारग में घने जंगल में यानि की बुद्धी मती ने कहां पर बाग देखा था मारग में घने जंगल में देखा था पार्ट के अकोडिंग्स का यही उतर ह अगला कुश्ण आपके भामीनी कया विमुकता यानि वो भयानक इस्तुरी मुकता azul दो निजबुद्या निजबुद्या लिदो गोगतree तो बन जाएगा इस तरह से बामीनी निज़ध्या विमक्ता तो इस तरह से आपका यानश्वर बन गया अब अगला है जो आपके आपके शर्वदा सर्वकारेशु का बलवती यानि हमेशा सभी जगे क्या बलवती होती है तो इसका सही उतर होगा पुद्धी, जी हाँ, बुद्धी, सभी जगे बलसाली होती है, तो का की जगे बुद्धी आएगा, क्योंकि का इस्त्रीलिंग शब्द है, तो बुद्धी भी इस्त्रीलिंग, इसका सही उत्रोगा, अगला क्यूशन, व्याग्रे कश्मात विबेती, बाग किस से डरता है, तो कश्मात पंचमी विवक्ति में है, तो आंसर भी पंचमी विवक्ति में आएगा, मानुशात, जी हाँ, मनुश्य से, व्याग रहे कश्मात विवेती, बाग किस से डरता है, मानुशात, यानि मनुश्य से, बाग मनुश्य से भी डरता है, इस तरह से उस यहार अपने गया, गया, तरजियन्ति वाच यनि अंगूल यरी इसारा करती हुरा हो American यह आंगूली से सहे रोगा यह आपका वन फ़ रड़ पूरा हुआ अब आपके जो है फूरसरे लेजर सामने स्क्रिंशोट इसा क्रक्रण और सुर्क्षित रख ले अब आपके सामने सेकंड क्यूशन, सेकंड क्यूशन है अदो लिकेता नाम प्रश्णा नाम उत्तरानी संस्किर्द वाश्या लिखत, नीचे लिखे प्रश्णों के उत्र संस्किर्द वाश्या में लिखो, तो यहां प्रसंस्किर्द वाश्या में लिखो यह नि काफी पुर्ण वाक्य में उत्तर लिखने हैं तो पहला प्रश्ण है बुद्धी मती केन उपेता पितुर ग्रहे प्रती चालिता चलिता तो बुद्धी मती केन उपेता केन की जगे एक वर्ड चैंज करो तो बाकि सेम टुसेम लिख दो क्युष्ण मार की जगे खड़ी पाई जगे यानि के बुद्धी मती दोनों पुत्रों को लेकर पिता के गर की और जा रही है तो यहां पर पुत्र दोयो पेता आएगा किस की जगे केन की जगे पुत्र दोयो पेता आएगा बाकि सब same to same आएगा इस तरह से answer बनता है तो आप लोगों को रटने में problem नहीं होनी चाहिए एक words है उसको रटलो बाकि same to same होता है इस तरह से आप जो है इनके answer बना सकते हैं तो यह आपके long answer के अंदर जो है पहले प्रशन का उतर आपने देख लिया है इसका screenshot ले लिजे क्योंकि इस सारे साथ में नहीं आएंगे अब आपके सामने दूसरा question है व्याग्रे किम विचारिये पलाईता है बाग क्या विचार करके भाग गया तो इसका सही उतर किम की जगे चेंज कर दो बाकि same to same तो इसका सही answer होगा व्याग्रे बुद्धी मतीम व्याग्रमारी काचिदीय और भाग गया ठीके ना बाग बुद्धी मती को ठीके ना व्याग्रे same to same आ गया और विचारिये की जगे मत्वा लिख जया आप विचारिये लिख सकते हो no problem तो किम की जगे क्या आएगा किम की जगे आएगा व्याग्रमारी काचिदीयम इती यहां तक आएगा ओके अब महतो भयात कैम उच्यते संसार में बहुत बड़े भय से कौन मुक्त होता है तो यहां पर कै कि जगे चेंज करना बाकि same to same रहेगा तो इसका अंसर अगा लोग के महतो भयात बुद्धी मान मुच्यते जी हां कै कि जगे बुद्धी मान आएगा बाकि same to same आएगा कृष्मा क्या कहते हुए बाग का उपहाश करता है तो यहां पर इनोरेट्स को मा में जो कहता है उसको लिख देंगे उसको i प्रत्मा विबक्ति यह तो ने आरत होगा जंबुक ने तुम मनुस्य से भी डरते हो इस प्रकार कहते हुए बाग का उपाश किया मतलब करता है जंबुक तुम मनुस्य से भी डरते हो इस प्रकार कहते हुए बाग का उपाश किया नेक्स क्यूशन है आपका बुद्धी मती स्रिंगालम किम उक्तवती बुद्धी मती ने सियार को क्या कहा तो यहां पर वो श्लोक है और श्लोक का जो अनव है वही आंस्वर है आपका इस मतलब वीडियो के अंत में आपको हम पूरा-पूरा पाठ उसमें क्या पढ़ने लाय यह सही अंस्वर है रे रे धूरत त्वया मययम पूरा व्याग्रत रहियम दत्तम विश्वास चे अपी अध्य एकम आनिये कथम यासी कथम यासी इती अधुना वद अधुना के बाद में तन है उसको गाड़ देना क्यूंकि अधुना तन यह मिंस्प्रिंट हो गया का सही उतर है अरे मुर्ग तुमने मुझे पहले तीन वाग दिये थे विश्वास के इस्तान पर भी विश्वास होने पर भी आज एक लाकर कैसे आये हो ऐसा अब बताओ तो इस तरह से इसका सही आंसर हो गया इसी के साथ में दूसरा क्यूशन पूरा होता है चलते हैं तीस क्यूशन है स्क्रीन पर आप देख सकते हूं स्तूल पदम आध्रिते प्रश्ण निर्मानम कुरूद बहुत ही इंपोर्टेंट क्यूशन है वोड़ परीक्षा में भी आपको इस तरह का प्रश्ण पूछ जाएगा तरीका हम बता रहे हैं पहले पाड़ में भी बताया था स्तूल पद यानि कि जो गहरा काला पद है उसको आध्रित यानि आधार मानकर प्रश्ण निर्मानम कुरूद यानि प्रश्ण निर्मान करो तो यहां पर कहका जो सही वो उत्तर क्या होगा मतलब यह प्रश्ण यहां पर उत्तर दिये उसके प्रश्ण मनाने यानि कि वनव Singh नाम वी लिछ सकते हो का । राजपुत्र रहता था तो इसका सह ही-। इसका सही-। इतर ये होगा तट्र- कैय नाम ठीक है ना राज़-सिंग नाम लछी को नाम भी लिख सकते हो कै नाम भी क्र सकते हो कै नाम और उसके बाद में नाम सहीम-्टु-्थ advocate राज पुत्र सहम टु सहम वस्ती सहम टु सहम इसमें सहम टु सहम इसमें आपके बुक के अंदर हैं तो वस्ती इसमें के बाद में प्रश्ण वाचक चिन आएगा क्यूंकि आप प्रश्ण बना रहे हो तो प्रश्ण वाचक चिन आवशे ग्रूप से आएगा स्क्रीन शोट लेकर आप अपने अब्यास पुस्तिका में लिक्षा क्ते हो और याद भी कर सकते हो नेक्स ग्यूशन है आपका बुद्धी मती चपेटिया पुत्रोव प्रहर्तवती बुद्धी मती थपड से दोनों पुत्रों पर प्रहर करती है तो इस उत्तर का सही प्रश्ण क्या बनेगा वो प्रश्ण ये बनेगा यनि उत्तर बुद्धी मती कया पुत्रोव प्रहर्तवती प्रश्णवाचक चिन तो चपेटिया की जगे कया आएगा तो जो भी लिंक का जो शब्द आता है उसका किम सरवनाम शब्द का रूप आता है तो कया आपके किम सरवनाम शब्द इस तरह से आपको सही उत्तर देना होगा चलते हैं अगले कुश्ण के ओर आपका गह व्यागरम दर्ष्टवा दूरता स्रंगाल अवदत बाग को देखर के चालाक सियार ने कहा अब तो यहाँ पर व्यागरम को आप ध्यान में रेखते हुए प्रश्ण बनाएंगे तो व्यागरम आपके द्वित्या विवक्ति एक वचन है तो कम भी आ सकता है और क्या आ सकता है क्या आपके व्यागरम पुल्लिंग शब्द है तो व्यागरम द्वित्या एक वचन है तो कम सरवनाम शब्द पुल्लिंग द्वित्या एक वचन में कम आएगा कम यहनी किसको दृष्टवा यहनी देखकर दूरत के विसर गाएगा यहां पर मिस्प्रिंट है दूरत है स्रिंगाल है अवदत यहनी दूरत सिंग्राल ने कहा तो यहां इस तरह से आपका यह अंशर बन जाएगा कम दृष्टवा दूरत है स्रिंगाल है अवदत और प्रश तुम किसे डरते हो तो इस तरह से आपको ये प्रश्न निर्माण हो गया अगला क्यूशन है आपका अंतिम क्यूशन है अगला क्यूशन है पहला जो है व्याग्र मारी एमेती मत्वा पलाईत है बाग व्याग्र मारी ऐसा सोज कर भाग गया प्रत्वत्मनोंति सा स्रंगालम आक्षी पंति हुआ च सिग्र बुद्धिवाली उसने सियार को डाटते हुए कहा जंबु के क्रत्व उच्छा है व्याग्रेपुने काननम आगच्छत सियार के द्वारा बढ़ाए गए उच्छा वाला बाग फिर से जंगल में आया मारगे सा एकम व्याग्रम आपश्यत मारग में उसने एक बाग को देखा व्याग्रम दर्ष्टवा सा पुत्रों उताड़ी अंति वाच बाग को देख करके उसने दोनों पुत्र को लेकर के और पिता के घर चल पड़ी तुम तुम बाग तीन बाग को लेकर आना चाहिए इस प्रकार की प्रतिग्या के लिए एक भी एक ही लेकर आये हो इस तरह से च्छे का है त्वेम व्याग्रत्रेम आने तुम प्रतिग्या एकम व्याग्रम आनित्वान उसके बाद म वाक्य है तो इसका सही क्रम में आपको क्या लगता है सबसे पहला क्या होगा सबसे पहला चै होगा जी हाँ चै पर नमबर एक लगा करके लिखना है चै को नमबर कै लगा करके लिख सकते हो लेकिन सीधा चै नहीं लिख सकते तो बुद्धी मती पुत्र दोयो पेता पितुर प्रतिचालिता ये पाट के अंदर सबसे पहले बुद्धी मती दोनों पुत्रों को लेकर पिता के घर की और चल पड़ी इसके बाद में सेकंड नमर क्या होगा सेकंड नमर आपका होगा घर के अंदर लिगा मारगे सा एकम व्यागरम अपश्यत मारग में उसने एक बाग को देखा तो जी हाँ बिल्कुल ये सही है आपके पाट के अकोरडिंग गुद्धी मती दोनों पुत्रों को लेकर पिता के घर के और चल पड़ी और उसके बाद में मारग में उसने एक बाग को देखा फिर तीन नमर पे क्या होगा वो भी आपको बता देते हैं तीन नमर पे ये तीसरा राइट हो जाएगा इसके बाद में चोथे नमर पे क्या होगा वो भी हम आपको बता देते हैं चोथे नमर पे आपके होगा कह जी हाँ कहँ वाली लाइन आपको चोथे नमर पे लिखनी है वो है व्यागर मारी यम इती मत्वा प्लाइत है यनि कि बाग को मारने वाली यह बाग को मारने वाली है ऐसा विचार करके ऐसा मान कर वहां से भाग गया जी हाँ इस तरह से उसने अपने दोरों पुत्रों को मारा की इस बाग को बाट कर खाओ तो विचारा वहाँ से बाग गया व्यागर मारी है ऐसा सोच करके बाग गया अब पांचवे नमर पे क्या होगा वो भी हम आपको बता देते हैं यहाँ पर पांचवे नमर पे गय उतर होगा जी हाँ जम्बुक के द्वारा क्यूंकि वहाँ से भाग गया तो भाग गया तो फिर क्या हुआ शियार के द्वारा क्रित उस्सा यानि बढ़ाए गई उस्सा वाला व्याग रेनी भाग पुने काननम आगच्छत यानि फिर से जंगल में आ गया इस तरह से आपके पांचवे को उत्तर होगा अब देखते हैं छटे नमर पे कौन सी लाइन आएगी जी हाँ छटे नमर पे आपके खेय वाली लाइन का जो है एड़जश्मेंट होगा प्रत्युत्न मती सा स्रिंगालम आक्षी पंति वाज सिग्र बुद्धी वाली उसने स्य स्यार को डांटते हुए कहा जी हां वो पांचवे नमर पे देखो जंबु का क्रत उत्सा है व्याग रहपुने काननम अगच्छत यनि स्यार के द्वाया बढ़ाए गए उससा वाला बाग फिर से जंगल में आ गया तो उसके बाद में उसने क्या किया प्रत्युत्मन मती व से नीचे उसके उपर जो है त्वेम व्यागरत रहे वाने तुम प्रतिग्या एकम एवाने त्वान तुमने बाग तीने तीन बाग लाने के लिए प्रतिग्या करके और एक बागी लेकर आए हो इस तरह से आपके शात्वे नमबर पे इसका अंसर होगा अब जो है आपको देख सकता है, साथ तक हमने नमबर यहां पर काउंट कर लिए, तो आप खुद देख सकते हो कि आठवे नमबर पे क्या होगा, जो आठवे नमबर पे बाग की रह गया, वो आठवे नमबर पे होगा लेकिन एक भी गलत हुआ तो दो तीन गलत हो जाएंगे, तो आठवे और देवाला तीन पे जल को गे । देखी तैट वला फॉकषण क्वेशं संधी-गलिक संदी-विच्छाईद-वा-कूरुत यानि संदी विच्छाईद करो तो उसमें सबसे पहला है संदी विचेद करना है पितुर ग्रहम किया संदी विचेद होगा तो देखिया पितु के बाद में ग्रेय के उपर वाला रह वो विसर्ग बन गया उपर वाला आक्षर हमेसा पहले होता है जी हां जो भी अक्सर उपर होता है वो उससे पहले होता है तो पितु के बाद में वि संदी अमारे चैनल पर बहुत अच्छे से पढ़ाई हुए, आप पूरी पूरी पढ़ सकते हो, कक्षा 10 संस्कृत व्याकरण नाम की जो प्लेइलिस्ट है, उसमें 40 तक वीडियो है, सारी के सारी देख कर के आप अच्छे से समझ सकते हो, तो यहाँ पर पितुहु प्लस ग्र इसलिए इसका संदी विचे दोगा, एक प्लस एक ह, यहाँ पर विशर्ग नहीं होगा, स्टार्टिंग में जो आपके एक के विशर्ग लगाया, वहाँ पर विशर्ग नहीं होगा, वो भूल से लिखा है, तो एक प्लस एक ह, ऐसे होगा, सिंपली एक प्लस एक है, तो यह प्रदी संदी है नहीं की विषर्ग संदी होगे इस तरह से आपका जो है भी हुआइट होगा है जो हमने वोला है वह आप ध्यान लगना इस स्क्रीनषोट लेकर करके और इस जिरी тобила लिखना अब तीज रहा है अन्य अन्यों प्लस अपी यहां पर विशर्ग संदी है तो अन्यों मिल करके ओ बनेगा तो अन्यों बन जाएगा और उसके बाद में पूरुरु रूप संदी से उस बाद वाले अपी के आय का अवगरिचिन बन जाएगा कुछ इस तरह से यहाँ आप देख सकते हो अन्यो प्लस अपी तो अन्यो कैसे बना अन्य का अन्यो बन गया और अपी के अंदर जो आय है उसका पाच का निसान बन गया उसको अवगरिचिन कहते हैं आवगरिचिन एक प्रती निदी होता है तो यह पूरू अन्यो प्लस अपी संदी विच्छे दोगा इसके बाद में आपका गग है के अंदर आपको दिख रहा है उसके बाद में कोई भी शवरा जाता है उसक छोड़ करके तो यन संदी होती है तो इति के अंदर वाले E का यह बन जाता है और वो भी आदा यह बनता है आदा यह बनता है तो बाद वाला श्वर उसमें जुड़ जाता है तो यह का U बन जाएगा और तया आदा ही रहेगा इस तरह से यहाँ आप देख सकते हो इत्युक्तवा लिखा है संदी क्या होगी इत्युक्तवा तो यहाँ पर यह से पहले आदा अक्सर है तो यह संदी होगी लेकिन संदी विच्छे दोगा वहाँ कैसे पता चलेगा इत्युक्तवा तो यहाँ पर्थंपत का अंतिम अक्सर E है उसका यह बन गया तो यह बन गया तैया आदा हो गया दिख रहा है आपको इत्युक्तवा के अंदर और उसका संदी यह के अंदर उ कहां से आया वो उक्तवा का है इस तरह से इत्युक्तवा बन गया तो इसके बाद में आड़े के अंदर यत्र पलस आस्ते हैं तो यत्र के अंदर और बाद में आ ए और आ मिलकर के आ बनता है आ यह के त्रै के अंदर जुड़ा त्रा बन गया कुछ इस तरह से यत्रास्ते जी हां यत्रपलस आस्ते का क्या बना यत्रास्ते यह आपके दीरिक संदी है इस तरह से दीरिक स्वर संदी है हमने संदी के नाम भी बताए है संदी विचेत भी कि और पूरा डिटेल से आपको संदी समझ नहीं है तो हमारी चैनल पर आप आवशे ग्रूप से पढ़ें संस्किर्थ व्याकरण अभी तक आपने चैनल सबस्क्राइब नहीं किया तो जल्दी से सबस्क्राइब कर दीजिए और प्लेलिस्ट से देख रहे हैं चटे क्यूशन में कुछ इस तरह से आपको जो है अदोलिकिता नाम पदा नाम अर्थम कोष्ट कात चित्वा लिकित्वान नीचे लिखे जो शब्द है या आपके जो है वेदिक संस्किर्थ के हो सकते हैं या पिर को जो पांच लकार के अलाबा जो दस लकार है उस लकार के ह इस तरह से आपका सही उत्र हो गया अब आगे जो है आपके इसके बाद में दूसरा क्यूशन खै जगाद जगाद का एकतियत और एगच्छत एकतियत यनि कहा एगच्छत यनि गया तो यहाँ पर सही उतर होगा एकतियत जगाद यनि कहा एकतियत यनि कहा इस तरह से आपके जगाद आपके जो पांचो लकार में से आगे जो लकार होते हैं उन में से यह शब्द है इसके बाद में आ तो आपको बताना है यहाँ पर याचित्वान यनि मांगा गत्वान यनि गया तो सही उत्र होगा गत्वान यनि गया यह यनि गया और गत्वान यनि गया इस तरह से आपका सही उत्र होगा गत्वान तो आप समझ गये होंगे इसके बाद में आपका जो है अतूम अतूम यनि अध दातु है अध का मतलब खाना होता है तो simply इसका खादितूम होगा खाने के लिए तुम उन्हों परते लगेगा अध्तूम यनि खाने के लिए खादितूम यनि खाने के लिए आविस्कृतूम यनि आविस्कार करने के लिए नहीं होगा तो सही उत्तर आपको चूज़ करना है नेक्स आपका मुच्यते मुच्यते यनि मुच्धातु है मौक्ष करना है तो मुक्तो भवती मुग्नो भवती तो मुक्तो भवती इसका राइट होगा मुक्तो भवती राइट होगा जिसके आपके टिक लगाया हुआ है और इस तरह से आपके जो है मुच्चेते का सही अर्थ होगा जो आपके पाट के अंदर से लिया हुआ है लास्ट है आपका एक्षती एक्षता दातु एक्षता का मतलब देखना होता है पश्चेती इसका राइट होगा इक्षती नहीं होगा तो पश्चेती पर हमने राइट लगा दिया जिस जिस पर राइट लगा है इसी तरह से आपको भी राइट लगाना है नोट्स बूक के अंदर और सही उत्तर करना है तो इसी के साथ में आपका छटा क्यूशन ही है, यहीं पर समापत होता है, छटे क्यूशन के अंदर जो है आपके इस तरह से राइट लगा करके क्यूशन राइट करना है, अब अन्तिम क्यूशन है सात्वा क्यूशन आपके सामने है, सात्वे क्यूशन के अंदर आपको इसे दर आपको प्राइवासे शब्द लिखने हैं अब से लिए प्राइवाकरWesti लिक्रम नहींदों प्रॉइट कि लिखने हैं प्राइवासे शब्द लिखिया वह 5 Kids lectures बारिया शब्द आपके पाठ के अंदर लिखा हुआ है वो आपके यहां से लिखना है और गच्छ सी का यासी लिखा है वो आपके शलोग के अंदर वो शब्द यहां पर लिखना है यह प्राइवाचे शब्द आपके पाठा चित्वा लिखा यानि की पाठ से चुनकर ही लि पहला है प्रतमे उसका विलोम शब्द है द्वित्य अन्ये ध्वित्यों इस तरह से हैं और उक्तवा का जो आपके विलोम सब्द है वो शृत्वार का का विलोम्शब्द आपके पाथ के अंदर है तो आपको वेला लिखना है इस तरह से आपको सही सही लिखना है और उसके बाद में हैं बुद्धी हीना इसका विलोम शब्द है वो आपके बुद्धी मती होगा क्यों क्योंकि यहां पर बुद्धी हीना इस्त्रिलिंग है तो बुद्धी मती भी इस्त्रिलिंग होगा बुद्धी हीना के अ आपको अच्छे तरीके से पड़ लेना है और इसके अलावा इहां पर शब्डार्थ लिखे हैं व भी आपको अच्छे से पड़ लेना है और सबसे ध्यान देने योग्य Qiya के ऐंदर भौद की निदर भौदी योग्य historic लिखिनी है उसका फिले हमारे हुंदी व्याख्या पेलिटे बाद में हम्मंदार्भ सिप्साफिया ब्यास परश्ण और मूल पाठ ये तीन वाग होते हैं तो तीन वागों को अच्षे सब्ढ़ना है के वल पाठ करके बहुत करके तब जा करके आपका पार क्लियर होगा इन्हींtal के साथ में आज के वीडियो को यहीं शमाप्त करते हैं भगवान आपका बला करें ये भगवान बला सबका करो लेकिन शुरू हम से करो चाटी से दसी तक संबुर्ण संस्किर पढ़ने के लिए चैनल सबस्क्राइब करें